केंद्र के अध्यदेश पर दिल्ली मेरार, सियासी दलों में आरोप प्रत्यारोप का दौर ज्वारी, सौरब भारद्वाल ने राहूल गांधी को दी कैसी नसीहत? मौहबत की दूकान के नवत खरीजुक सकता है। जो कहा है, उसको करके भी दिखाना पड़े मीरा, और ईभी तो आप सत्ता में नहीं है, लोग आपका आकलन कर रहे हैं कि अभी के पास सत्ता नहीं है, क्या आप अपने एहम में हैं अगर आपके पास सत्ता आ जाएगी तो तो आपका एहम कहीं जादा ना बढ़ जाए तो आपको संतुलित होना पड़ेगा अपनी मुहबत की दुकान के अंदर दिखाना पड़ेगा कि आप मुहबत बेच रहे हैं मैं तो कह रहा हूँ कि हर हर विपक्षी दल मुहबत की दुकान पर आएगा और कहें का लाई ये मुहबत दीजिए और आप कहेंगे हमारे पास मुहबत नहीं है तो लोग कहेंगे फिर तो दुकान में माल नहीं है आपको मुहबत देनी पड़ेगी क्योंकि आपने खोली है व पर दो अक्सर देखता हूँ रहुल गांदी महबत प्यार है यह बाते अपनी भाशनों ने कहते हैं कि बारतीय जन्ता पार्टी नफरत फिलाती है कॉंग्रिस रहुल गांदी प्यार और महबत फिलाते हैं महबत की दुकाण चला रहे हैं नफ्रत के बजार में तो उस मुहबत की दुकान में महबत किस-किस के लिए हैं यह तो दुकानदार नहीं तै करेगा तो जो ग्रहाइकं आयगा वह मुहबत खरीद सकता है either to तो जो कहा है उसको करके भी दिखाना पड़ेगा और अभी तो आप सत्ता में नहीं है लोग आपका आकलन कर रहे हैं कि अभी आपके पास सत्ता नहीं है क्या आप अपने एहम में हैं अगर आपके पास सत्ता आ जाएगी तो तो आपका एहम कहीं जादा ना बढ़ जाए तो आपको संतुलित होना पड़ेगा अपनी मुभबत की दुकान के अंदर दिखाना पड़ेगा कि आप मुभबत बेच रहे हैं मैं तो कह रहा हूं कि हर हर विपक्षी दल मुभबत की दुकान पर आएगा और कहिए का लाइए मुभबत दीजिए और आप कहेंगे हमारे पास महबबत नहीं है तो लोग कहेंगे फिर तो दुकान में माल नहीं है आपको महबबत देनी पड़ेगी क्योंकि आपने खोली है वो दुकान आपने कहा है बार बार कि हम नफरत के शहर में महबत की दुकान नफरत के बाजार में महबत की दुकान पे बैठें तो करना पड़ेगा और बड़ा दिल इसमें कोई छोटी बात नहीं है बड़ा दिल दिखाना पड़ेगा